असलावलेकूम वेलकम तो जी एफेक्स मेंटॉर मैं आपका टीचर इम्रान और मैं फिर लेकर आगया हूँ आपके लिए फाइव मिनिट्स टिप और टिप क्या है और सिंपल सी यार कई मरतबा हम यहां पर अपना टाइप करते हैं और यह भूल जाते हैं कि जो हमने इंग्ल कोई मसला नहीं है मिस्टेक्स करें मैं भी बहुत जादा टाइप जब करता हूं तो मिस्टेक्स कर रहा होता हूं और उसको करेक्ट करने के लिए इलस्ट्रेटर आपको एक बहुत प्यारा सा ऑप्शन देता है और यह देखते हैं किस तरह से हम चेक करेंगे तो यहां पर मैंने एक चोटी सी स्टोरी लिकी हुए है और अपकुर्स मैंने नहीं लिखिये यह वह पुरानी सी स्टोरी एक चुहे और शेर वाली स्टोरी तो अगर आप गोर से देखें तो मैंने इसमें कुछ गलतियां जानबूश के करिये लाइन की स्पेलिंग में मिस्टेक है और आगे भी कुछ चीजों की स्पेलिंग मैंने गलत की हुई है अब जब आप पूरा टाइप कर चुके हों और आपको यह चेक करना है कि स्पेलिंग सही हैं य किस तरह से हम इसको करेंगे सो कुछ भी नहीं करना आपने पूरा अपना बना लिया है मैं यह बहुत सारी चीज़ें जो एक्स्टा खुली हुई है इनको मैं बंद कर दूं आपने सिंप्ली यहां जाना है एडिट के मेन्यू में और यहां पर आपके पास आ रहा है करना इसमें सिर्फ स्टार्ट पर क्लिक करेंगे वह आटमेटिकली आपके तवाम तर टेक्स्ट को चेक करना शुरू कर देगा कि कहां कहां गलती है सो देखें जैसे यहां पर यह क्राइड लिखा हुआ है स्पेलिंग सही है लेकिन सजेशन क्या दे रहा है देखें जब च कर रहा है कि क्राइड में सी कैपिटल होना चाहिए इसको आप चेंज करना है तो चेंज कर ले मैंने इसको चेंज कर लिया नेक्स उसमें मिला उसको मिला यह फॉर्गिव जिसकी स्पेलिंग गलत हुई है डबल आई लिखा हुआ है अब देखें दो आप्शन आपको दे र है यहाँ है और हम भाना था नहिंद्स को चेंज किया इसे में सेॉसमेलर्ली कैप्चर को चेंज किया सेड्र में एस जाह यह उसको ऊक्रलियावत और अप कैप्लीट हो जागा लिखेंगा आप इसको सिंप्रिट डं करें आपकी दन हो चुकी ना कुछ अलफाज ऐसे होते हैं जो के इंग्लिश के लिहाज से घलत होते हैं so for example मैं एक वर्ड लिख रहा हूं जी एफेक्स मेंटॉर मैं खास तरीके से लिख रहा हूं के जी एफेक्स और M capital है और बाकी यह अब मैं इसको एक वर्ड के तौर पर लिखना चाह रहा हूं लेकिन देखें जैसे ही मैं यहां पर spell check चलाओंगा start यह इसने फॉरा नहीं पकड़ लिया so आप यहां पर यह भी कर सकते हो कि अपनी dictionary में add कर सकते हो अब मुझे पता है कि यह सही लिखा है मुझे इसको जब ही लिखना होगा मैं ऐसे ही लिखूंगा तो मैं इसको यहां पर add कर सकता हूं जब मैं add करूंगा इसको तो आपका यह illustrator अब इस वर्ड को हमेशा पहचानेगा कि यह वर्ड यह लिखा जाता है इवन कि आप अगर new file में आ जाएं तो वहां पर भी यह आपका चेक करेगा इसके लिहाज से जो मैंने यह जी एफेक्स मेंटॉर टाइप किया है यहां पर check spelling start कोई घलनी यहां पर नहीं मिली क्यूंकि हम इसको इस वर्ड को अपनी डिक्शनरी में add कर चुके इन अगर आपको अपनी डिक्शनरी चेक करनी है तो यहां पर जाए edit to custom dictionary और यहां पर आप आप अपने मजीद words add कर सकते हैं अगर आप मजीद कोई और वर्ड आड करना चाह रहे हैं मिसाल के तौर पर इम्रान मैं add करना चाहूंगा इसमें अली एड टिया एन एड तो यूजली नाम जो है हमारे उन पर भी आपको यह पता होगा कि आप जो वर्ड लिख रहे हैं वो सही है तो आप उसको अपनी डिक्टरी वाट कर लें आपनों को यह छोटी से टेप अच्छी लगी होगी और यह बहुत यूसफुल है बहुत काम किये तो प्लीज इसको यूस कीजिए का जब भी आप कोई आर्टवर्ग बना उसमें अगर टेक्स ज्यादा है तो स्पेलिंग्स चेक कर लिया करें ठीक है घलत स्पेलिंग डालके अपना आर्टवर्ग मध डालें बहुत बुरा लगता है और अगर अच्छी लगी तो प्लीज लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ थेंक्यू झाल